हेलो प्यारे साथियों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नवंबर महीने के मोस्ट Important current affair के 200 Important क्वेश्चंस। और ये फ्रेंड्स प्रीवियस जो मंथ्स के अगर आपने नहीं देखे हैं तो उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उन्हें भी आप देख लें। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, समय निकाल के इस वीडियो को पूरा देखें क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपका current affairs के सारे क्वेश्चंस मोस्ट Important है, यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया गया? तो राष्ट्रीय एकता दिवस है ये फ्रेंड्स प्रतिवर्ष 31 अक्टूबर को मनाया जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल के मतलब बर्थ एनिवर्सरी पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा 31 अक्टूबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में मालाबार नौसैन्य अभ्यास का पहला चरण किस शहर के तट पर आयोजित किया गया है? तो ये फ्रेंड्स मालाबार एक्सरसाइज है, ये भारत, अमेरिका और जापान के बीच होने वाली ये एक्सरसाइज है, लेकिन पहली बार इसमें ऑस्ट्रेलिया ने भी पार्टिसिपेट किया है। तो आपको ये भी याद रखना है कि चार देशों ने इस बार मालाबार एक्सरसाइज में भाग लिया था और पहला चरण इसका विशाखापट्टनम में संपन्न हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं, हाल ही में रेलवे सुरक्षा बलों ने महिला सुरक्षा महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए कौन सी पहल स्टार्ट की है? तो मेरी सहेली नाम की पहल स्टार्ट की है, मेरी सहेली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं, हाल ही में चीन के किस क्षेत्र में दुनिया का सबसे अधिक ऊंचाई वाला क्लाउड कंप्यूटिंग डाटा सेंटर बनाया जा रहा है? तो ये तिब्बत में बनाया जा रहा है, दुनिया का सबसे अधिक ऊंचाई वाला cloud computing data centre. Next question है, एथलेटिक फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो नई नियुक्ति हुई है ये एडिले सुमीरवाला की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, भारत का पहला टायर पार्क कहाँ बनेगा? तो पहला टायर पार्क है ये फ्रेंड्स बनेगा पश्चिम बंगाल में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे काफ़ी Important है, I I F F B 2020 में किसे मरणोपरांत लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये ओमपुरी को सम्मानित किया गया है Indian International Film Festival of Houston में। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी Important रहेगा। बाकी की हमारी प्लेलिस्ट है कंप्लीट कोर्स यहाँ पे History का, केमिस्ट्री का और ज्योग्राफी का, ये सब कोर्स आपको बहुत कम समय में यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे कि केमिस्ट्री 11 लेक्चर्स होंगे और 10 से 15 मिनट के वीडियोज़ होंगे। अगर आप ये मतलब 11 लेक्चर्स देख लेंगे, जैसे ज्योग्राफी के 21 देख लेंगे, History तो कंप्लीट 22 लेक्चर्स में है देख लेंगे, तो ये मान के चलिए कि दो दिन में आप एक एक मतलब सब्जेक्ट यहाँ पे आसानी से ख़त्म कर देंगे। तो एक बार विजिट ज़रूर करें। बाकी tricky GK by Vikas study वाली प्लेलिस्ट भी ज़रूर देखें। बाकी टॉपिक वाइज current affairs के वीडियोस तो Important current affair topic wise में हैं ही तो वो भी देखें। नेक्स्ट है, हाल ही में विश्व की पहली वैज्ञानिक बुक बाय बाय कोरोना का विमोचन किसने किया है? तो ये आनंदीबेन पटेल ने किया है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, पहली वैज्ञानिक बुक है इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट है, हाल ही में टी ट्वेंटी में एक हज़ार छक्के लगाने वाले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो क्रिस गेल बने हैं, वेस्ट इंडीज़ के लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन। तो ये आपको याद रखना है। हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा प्लास्टिक कचरे का निर्माता कौन बना है? तो सबसे बड़ा प्लास्टिक कचरे का निर्माता बना है अमेरिका देश। ठीक है, नेक्स्ट है, हाल ही में किस टाइगर रिजर्व में पहली बार महिलाओं को गाइड के तौर पर नियुक्त किया गया है? तो पहले टाइगर रिजर्व है जिसमें महिलाओं को गाइड के तौर पर नियुक्त किया गया है, यह है जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व। ठीक है, नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने एक नवंबर 2020 को पैंसठवां स्थापना दिवस मनाया है? वैसे तो बहुत राज्यों के एक नवंबर को स्थापना दिवस होते हैं, लेकिन पैंसठवां स्थापना दिवस था मध्य प्रदेश का। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में ट्रांसजेंडर को शामिल करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो असम राज्य बना है, यूपीएससी की परीक्षाओं में ट्रांसजेंडर को शामिल करने वाला। हाल ही में भारत और कनाडा के शोधकर्ताओं ने किस सभ्यता में डेयरी उत्पाद के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? तो फ्रेंड्स, भारत और कनाडा के शोधकर्ताओं ने कौन सी सभ्यता में डेयरी उत्पादन के साक्ष्य ढूंढे हैं? तो फ्रेंड्स, सिंधु घाटी सभ्यता में ढूंढे हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से भी। नेक्स्ट है, हाल ही में 200 किलोमीटर का वॉकथन फिट इंडिया कहाँ शुरू हुआ है? तो ये फ्रेंड्स शुरू हुआ है राजस्थान में। ठीक है, तो राजस्थान में शुरू हुआ है, तो आपको याद रखना है। इसमें अभिनेता विद्युत जामवाल ने हरी झंडी दिखाई थी और यहाँ पे खेल मंत्री भी थे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मोटर वाहन कर को 100% माफ़ कर दिया है? तो मोटर वाहन कर को पंजाब सरकार ने माफ़ कर दिया है। ठीक है, तो आपको याद रखना है, कुछ टाइम के लिए ही हालांकि माफ़ किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में तूफान गोनी, तूफान गोनी ने किस देश को अपनी चपेट में लिया है? तो तूफान गोनी ने तो लिया है फिलीपींस को चपेट में। ठीक है, आगे एक और हम तूफान देखेंगे, वो भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत का सबसे बड़ा डबल डेकर फ्लाई ओवर बिहार के किस शहर में बना बनने जा रहा है? तो ये फ्रेंड्स बनने जा रहा है बिहार के छपरा शहर में। ठीक है, छपरा शहर में बनने जा रहा है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के पहले ई संसाधन केंद्र न्याय कौशल का उद्घाटन कहाँ हुआ है? भारत के पहले ई संसाधन केंद्र का उद्घाटन ये कहाँ पे हुआ है? तो ये फ्रेंड्स हुआ है नागपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हाल ही में किस भारतीय पहलवान ने सिंगापुर में लगातार तीसरी बार मिक्स्ड चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो तीसरी बार जीता है रितु फोगाट ने।
मिक्स्ड मार्शल चैंपियनशिप का यहाँ पे खिताब जीता है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पटाखों की बिक्री और एवं आतिशबाजी पर रोक लगा दी है? तो ये राजस्थान ने लगाई थी, साथ में दिल्ली सरकार ने भी लगाई थी। दुनिया का सबसे बड़ा जनसंख्या जनगणना अभ्यास करने वाला, सबसे बड़ा जनगणना अभ्यास करना मतलब कहाँ शुरू हुआ है? दुनिया का सबसे बड़ा जनगणना अभ्यास कहाँ शुरू हुआ है? तो जहाँ जनसंख्या सबसे ज़्यादा है वहीं हुआ है, चीन में। ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में बीसीसीआई की महिला टी ट्वेंटी चैलेंज 2020 का टा, टाइटल स्पॉन्सर कौन बना है? तो जियो बना है टाइटल स्पॉन्सर बीसीसीआई की महिला टी ट्वेंटी चैलेंज 2020 का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में नई दिल्ली में रोबोट सर्जरी का शुभारंभ किसने किया है? तो रोबोट सर्जरी का शुभारंभ किया है मतलब हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन सिंह ने। हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला ब्लॉकचेन आधारित कार्बन ट्रेडिंग एक्सचेंज किसने लॉन्च किया है? तो ये फ्रेंड्स लॉन्च किया है सिंगापुर ने। याद रखना है आपको, दुनिया का पहला ब्लॉकचेन आधारित carbon trading exchange. Next question है, हाल ही में थल सेना प्रमुख एम एम नरावने किस देश की तीन दिवसीय यात्रा पर गए हैं? तो ये हाल ही में तीन दिवसीय यात्रा पे नेपाल में गए हैं और नेपाल में इन्हें नेपाली सेना के जनरल का मा, मानद पद प्रदान किया जाएगा। ये परंपरा के अनुसार प्रदान किया जाता है जो भारत का थल सेना प्रमुख होता है उसे। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ सैन्य चिकित्सा के क्षेत्र में समझौता किया है? तो फ्रेंड्स उज्बेकिस्तान के किए के साथ किया है सैन्य चिकित्सा के क्षेत्र में समझौता। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में पवन कपूर को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स पवन कपूर को किया गया है यूएई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पन्ना टाइगर रिजर्व को यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया है? तो पन्ना रिजर्व टाइगर रिजर्व पूछा जा सकता है, ये मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में न्यूजीलैंड में भारतीय मूल की पहली मंत्री कौन बनी है? तो न्यूजीलैंड में भारतीय मूल की पहली मंत्री बनी है प्रियंका राधा कृष्णन। ये वीडियो थोड़ा सा फास्ट रहेगा क्योंकि टॉपिक वाइज जब हम लोग मतलब डिस्कस करेंगे, जैसे कि किसका देहांत हुआ है, कौन भारत में पहला है, कौन नई नियुक्ति हुई है, जब टॉपिक वाइज करेंगे तो उसे मतलब डिटेल में देखेंगे। यहाँ पे वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए थोड़ा स्पीड यहाँ पे फास्ट रहेगी। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय खिलाड़ी को कर्नाटक सरकार द्वारा एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये फ्रेंड्स किया गया है के एल राहुल को। नेक्स्ट है, हाल ही में आईएमएफ में शामिल होने वाला एक सौ सदस्य देश कौन बना है? तो अंडोरा बना है, अंडोरा, अंडोरा, और ये यूरोप का एक कंट्री है, अंडोरा ला वेला इसकी राजधानी है, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के किस रेलवे जोन ने बैग ऑन व्हील सेवा, बैग ऑन व्हील सेवा की शुरुआत की है? तो ये फ्रेंड्स की है उत्तर रेलवे ने। इसमें क्या होगा कि ट्रेनों के आगमन पर रेलवे स्टेशन से उनके सामान को उनके घर तक पहुंचाया जाएगा, हालांकि इसका चार्ज लिया जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत को कितने साल बाद आईएलओ गवर्निंग बॉडी की चेयरमैनशिप मिली है? ठीक है, international labour organisation governing body की चेयरमैनशिप मिली है, तो ये फ्रेंड्स मिली है पैंतीस साल के बाद, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सुंदरा सम्मान की स्थापना की है? तो सुंदरा सम्मान की स्थापना किस राज्य सरकार ने की है? तो ये की है केरल राज्य सरकार ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के सफल क्रियान्वयन में कौन सा जिला शीर्ष पर रहा है? तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत टॉप पे जो जिला रहा है वो रहा है मंडी जिला, हिमाचल प्रदेश का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फोर्ब्स द्वारा प्रकाशित वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 के तहत सार्वजनिक उपक्रम की सूची में कौन शीर्ष पर चल रहा है, कौन शीर्ष पर रहा है? तो शीर्ष पर कौन यहाँ पे रहा है? तो राइट आंसर हो जाएगा एनटीपीसी। नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार किस जिले में शहीद अशफाक उल्लाह प्राणी उद्यान का निर्माण कर रही है? Super duper important question, Ashfaq Ullah Khan प्राणी उद्यान ये गोरखपुर में मतलब निर्माण कर रही है सरकार। नेक्स्ट है, हाल ही में किस नेता ने नेता के बौद्ध धर्म अपनाए जाने के उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष धम्मा चक्र धम्मा चक्र प्रवर्तन दिवस मनाया जाता है? तो वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के धर्म बौद्ध धर्म अपनाने के उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है। नेक्स्ट है, हाल ही में ली कुन ही का निधन हुआ है, वह किस कंपनी के चेयरमैन थे? तो ली कुन ही का निधन हुआ है, ये ये सोनी कंपनी के चेयरमैन थे, सोनी कंपनी के चेयरमैन थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व के सबसे लंबे मंदिर रोपवे का उद्घाटन किया है। विश्व के सबसे लंबे मंदिर रोपवे का उद्घाटन किया है और ये कहाँ पे किया है? ये किया है गुजरात में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में वैश्विक मोबाइल इंटरनेट स्पीड रैंकिंग में कौन कौन सीट्स पर रहा है? कौन सीट्स पर रहा है? तो सीट्स पर रहा है साउथ कोरिया, ठीक है, साउथ कोरिया सीट्स पर रहा है। नेक्स्ट है, हाल ही में कित किसने सिक्सटी स्टारलिंक उपग्रह का नया बैच लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है स्पेस एक्स ने, चाइनीज स्पेस एजेंसी ने। नेक्स्ट है, हाल ही में किस शहर की पुलिस ने महिला सशक्तिकरण पर अम्मे नामक ऐप अम्मे नामक फिल्म लॉन्च की है? तो अम्मे नामक फिल्म लॉन्च की है हैदराबाद पुलिस ने।
नेक्स्ट है, हाल ही में एनएचएआई ने राजमार्ग, किस राजमार्ग के राजमार्ग बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो National Highway Authority of India ने समझौता किया है आईआईटी जोधपुर के साथ। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने नो मास्क नो सर्विस की पॉलिसी लॉन्च की है? तो बांग्लादेश ने की है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में महेश कुमार कनोडिया, महेश कुमार कनोडिया का निधन हो गया, ये क्या थे? तो मनीष कुमार, महेश कुमार कनोडिया फेमस संगीतकार थे। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय मूल के बेबेल रामकलवान किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो ये फ्रेंड्स राष्ट्रपति चुने गए हैं। मैंने ये इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट में ये क्वेश्चन हाल में ही कराया है, तो आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। इसका आंसर हो जाएगा ये सेशेल्स के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं, ठीक है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने पीएम आत्मनिर्भर निधि में पहला स्थान, स्थान हासिल किया है? तो ये पीएम आत्मनिर्भर निधि में उत्तर प्रदेश ने पहला स्थान हासिल किया है, लेकिन पता नहीं क्यों किया है, क्योंकि ऐसा तो कुछ देखने को मिला नहीं है कि इतना आत्मनिर्भर निधि योजनाएं चालू हो गई हैं। खैर, हमें याद रखना है कि पहला स्थान उत्तर प्रदेश ने यहाँ पे हासिल किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक ने किस देश में अपना परिचालन बंद किया है? तो फ्रेंड्स श्रीलंका में आईसीआईसीआई बैंक ने अपना परिचालन बंद किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य में बन्नी उत्सव मनाया गया है? तो बन्नी उत्सव मनाया गया, इसमें लाठी से एक दूसरे को पीटने की परंपरा है। हालांकि इसमें भगदड़ मच गई थी, दो तीन लोगों की जान भी चली गई थी। तो यह आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है बन्नी उत्सव। नेक्स्ट है, हाल ही में अल्फा कंदे तीसरी बार किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो अल्फा कंदे बने हैं, ये गिनी गणराज्य के तीसरी बार राष्ट्रपति बने हैं। हाल ही में 2050 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य किस देश ने रखा है? तो शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है ये फ्रेंड्स जापान देश ने रखा है, ठीक है। मतलब जो व्हीकल से निकलने वाला कार्बन है वो भी, इंडस्ट्री से सब कुछ बंद हो जाएगा, शून्य कार्बन उत्सर्जन होगा 2050 तक। चीन का ये लक्ष्य 2060 का है और भारत ने भी 2060 का ये लक्ष्य रखा है। नेक्स्ट है, हाल ही में प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट कहाँ खेला जाएगा? बहुत ही ये मतलब इंटरेस्टिंग लीग है। इसमें क्या है कि मतलब प्लास्टिक प्रीमियर लीग में ये पहली बात तो इंदौर में होगा, ये बात आपको याद रखनी है। इंदौर आपको पता होगा कि स्वच्छता सर्वेक्षण में मतलब ये टॉप पे रहता है, तो इनकी जो मतलब योजनाएं हैं वो भी कुछ यूनिक रहती हैं। तो यहाँ पे क्या है कि जो टीम होंगी, कुछ टीमें बनाई जाएंगी, ठीक है, और मतलब चार बार सबसे अच्छा स्वच्छ शहर के रूप में सम्मानित किया जा चुका है इंदौर। चार टीमें बनाई जाएंगी और जो सिंगल यूज प्लास्टिक होगा उसको इकट्ठा करेंगी, जैसे ए ए टीम करेगी, बी करेगी, सी करेगी, डी करेगी, जो ज़्यादा इकट्ठा कर लेगी वही टीम क्या होगी, विनर होगी, ठीक है।
तो यही है कि प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट खेला जाएगा इंदौर में। तो अपने आसपास साफ़ सफाई का ध्यान रखें, कहीं भी घूमने जाएं तो प्लास्टिक व्लास्टिक को अपने बैग में ही रख लें, कहीं डस्टबिन में डालें, ऐसे रोड पर ना डालें। नेक्स्ट है, हाल ही में फोर्ब्स की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता 2020 की वार्षिक सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? तो ये शीर्ष पर रहा है सैमसंग। नेक्स्ट है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार देश के सबसे भरोसेमंद मानव ब्रांड कौन उभरे हैं? तो जिनकी आवाज़ आप फ़ोन पे सुनते सुनते परेशान हो गए होंगे, अमिताभ बच्चन, ये उभरे हैं, मतलब सबसे भरोसेमंद मानव ब्रांड। हाल ही में प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ, बहुत अच्छी पहल है। प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ नामक पहल किसने शुरू की है? तो ये देहरादून ने शुरू की है, प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ। नेक्स्ट है, हाल ही में लुइस अर्से, लुइस अर्से किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो लुइस अर्से बने हैं बोलोविया के राष्ट्रपति, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा और साउथ अमेरिका का ये देश है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य के उच्च न्यायालय में अदालत की सुनवाई की लाइव स्ट्रीमिंग शुरू की गई है? बहुत ही अच्छा ये कदम है और ये कदम है गुजरात हाई कोर्ट के द्वारा, अदालत की सुनवाई की लाइव स्ट्रीमिंग, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में तूफान जेटा, तूफान जेटा है, इसने किस देश में तबाही मचाई है? तो इसने अमेरिका में तबाही मचाई है, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में चौथी इंडिया एनर्जी फोरम, चौथी इंडिया एनर्जी फोरम का उद्घाटन किसने किया है? तो ये फ्रेंड्स किया है नरेंद्र मोदी जी ने। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सुमंगलम वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये फ्रेंड्स लॉन्च किया है उड़ीसा, उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट रहेगा ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है, हाल ही में चालू वित्त वर्ष में 2020 में भारतीय स्टील का सबसे बड़ा खरीदार कौन बना बना है? तो भारतीय स्टील का सबसे अधिक खरीदार बना है चीन, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में health care company doctor trust ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो ये किया है रोहित शर्मा को नियुक्त। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने अपने प्लेटफॉर्म पर डिजिटल गोल्ड लॉन्च करने की घोषणा की है? तो ये भारत पे ने लॉन्च की है, मतलब लॉन्च करने की घोषणा की है, जिसमें आप डिजिटल, आपको आज के समय में अगर सोना खरीदना है तो आप क्या करेंगे, सोना खरीद के अपने घर लाएंगे, उसको चोरी भी हो सकता है, ठीक है, तो ये डर रहेगा। या फिर आप क्या करेंगे, बैंक में उसे जमा करने जाएंगे, तो इससे अच्छा आप डिजिटल गोल्ड खरीद लें। तो डिजिटल गोल्ड भारत पे यहाँ पे लॉन्च करेगी, तो ये काफ़ी Important है और काफ़ी अच्छा भी है, तो आपको याद रखना है, भारत पे डिजिटल गोल्ड का प्लेटफॉर्म लॉन्च करेगी। नेक्स्ट है, पूर्व मुख्यमंत्री जो कुशुभाई पटेल जी का निधन हो गया, बहुत दुखद बात है, लेकिन हमें क्या याद रखना है, हमें तो याद रखना है कि ये पूर्व गुजरात के मुख्यमंत्री भी थे, ये भी बात याद रखनी है। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा Important है। और हाल ही में E O S zero one launch करने की घोषणा किसने की है? पृथ्वी अवलोकन उपग्रह, तो ये फ्रेंड्स इसरो ने की है, ठीक है, इसरो।
नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन नियुक्त हुए हैं? तो भारत की जो नियुक्त वाले इम्पोर्टेंट पचहत्तर नियुक्तियाँ जो हैं नेशनल अपॉइंटमेंट, वो मैंने वीडियो बनाया है, उसे आप ज़रूर देख लें। उसमें जो नियुक्तियाँ आपकी 2020 में हुई हैं जनवरी से लेके अभी तक, वो सारी नियुक्तियाँ उसमें मिल जाएंगी। और यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। फिलहाल तो यशवंदर Yashvardhan Kumar Sinha chief information commissioner of India नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट है, एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक किसे चुना गया है? तो सबसे सुरक्षित बैंक है डीबीएस बैंक है, development bank of Singapore limited चुना गया है। ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने UN global global climate action award जीता है? तो UN global climate action award किसने जीता है? तो ये फ्रेंड्स जीता है ग्लोबल हिमालयन एक्सपेडिशन ने है। ठीक है, तो आपको याद रखना है ये। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने state board state board for wild life का पुनर्गठन किया है? तो ये फ्रेंड्स किया है उड़ीसा राज्य ने। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर एम सैमुअल एम सैमुअल ने सभी फॉर्मेट से संन्यास लिया है? तो ये वेस्ट इंडीज वेस्ट इंडीज़ के क्रिकेटर थे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री सतीश प्रसाद जी का निधन हुआ है? पूर्व मुख्यमंत्री सतीश प्रसाद सिंह जी का निधन हुआ है और ये फ्रेंड्स बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री थे। नेक्स्ट है, हाल ही में Indo Israel centre of excellence का आधारशिला कहाँ रखी जाएगी? तो ये गुवाहाटी में रखी जाएगी, गुवाहाटी में Indo Israel centre of excellence की आधारशिला। हाल ही में विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है ये। विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? तो ये पाँच नवंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है, तो आपको याद रखना है। डेज एंड थीम का मैंने अलग से वीडियो बना दिया है, उसमें आप देखें थीम्स बहुत इंपॉर्टेंट जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से हैं सभी आपको मिल जाएंगी। डेज भी एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में I W W F की रिपोर्ट के अनुसार 2050 तक भारत के कितने शहरों में पानी का संकट होगा? तो फ्रेंड्स भारत में 30 शहरों में पानी का संकट होगा, जिनमें से कौन-कौन से शहर रहेंगे? दिल्ली है, कानपुर है, जयपुर है, इंदौर है, मुंबई, चंडीगढ़, लखनऊ जैसे शहर होंगे। तो पानी को बिल्कुल भी वेस्ट ना करें, खासकर जहां नाले में पानी जाता है उसको तो बिल्कुल भी वेस्ट ना करें, क्योंकि अगर पास के तालाब में पानी जाता है तो एक बार के लिए वो पानी आपका फिर से ज़मीन में चला जाएगा, लेकिन जो नाले में पानी जाता है वो नदियों में मिलके फिर सीधे समुद्र में चला जाता है और वेस्ट होता है। तो इस तरीके से और भी नदियाँ गंदी होती हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, पानी को सेव करें। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फराज खान का निधन हो गया, ये कौन थे? तो फराज खान का निधन हो गया, ये अभिनेता थे। ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका और किस देश के बीच नौसैन्य अभ्यास कैरेट शुरू हुआ है? तो अमेरिका और बांग्लादेश के बीच शुरू हुआ है कैरेट।
नेक्स्ट है, हाल ही में पिनाका रॉकेट प्रणाली के उन्नत संस्करण का सफल परीक्षण कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है उड़ीसा में। हाल ही में किस बैंक में दूसरी तिमाही में अपने लाभ में बावन परसेंट की वृद्धि की है? ये कारनामा किया है एसबीआई बैंक ने। काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन हो सकता है। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन पेरिस जलवायु समझौते से आधिकारिक रूप से बाहर हुआ है? तो ये अमेरिका बाहर हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में अक्टूबर 2022 में किस खाड़ी में पहली बार चुनाव होंगे? तो ये कतर देश में होंगे। किस खाड़ी देश में पहली बार चुनाव होंगे? तो कतर देश में होंगे, जिसकी राजधानी है दोहा। हाल ही में ओपन एरा में 1000 मैच जीतने वाले पहले टेनिस खिलाड़ी कौन बने हैं? तो राफेल नडाल बने हैं। और 1000 छक्के मारने वाले अभी कौन थे? वो थे मतलब क्रिस गेल। हाल ही में शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया गया? तो विश्व विज्ञान दिवस है ये फ्रेंड्स शांति और विकास के लिए मनाया गया। प्रतिवर्ष 10 नवंबर को ये मनाया जाता है, आपको याद रखना है। और 11 नवंबर को मतलब शिक्षा दिवस मनाया जाता है। हाल ही देश के सबसे लंबे मोटरेबल सिंगल लेन पुल का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो ये फ्रेंड्स हुआ है उत्तराखंड में। उत्तराखंड में हुआ है ये, Most Important क्वेश्चन है ये। हाल ही में कॉलिंस डिक्शनरी ने अपना वर्ड ऑफ द ईयर 2020 किसे चुना है? तो लॉकडाउन को चुना है, ठीक है। और इसके बाद में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने भी लॉकडाउन को ही चुना है। हाल ही में वित्त वर्ष 2020 में भारत के सबसे उदार व्यक्ति कौन बने हैं? तो सबसे उदार व्यक्ति बने हैं अजीम प्रेम जी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं, हाल ही में आलिया जफर किस देश के क्रिकेट बोर्ड में पहली महिला सदस्य बनी? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि देश के क्रिकेट बोर्ड की पहली महिला सदस्य के रूप में कौन बनी है? तो पाकिस्तान के क्रिकेट बोर्ड में पहली महिला सदस्य बनी है आलिया जफर। हाल ही में सदिर जापरोव किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो बिश्केक राजधानी किस देश की है? अब तो आप पहचान गए होंगे कि किर्गिस्तान के बने हैं प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है, हाल ही में मनोज कुमार भारती जी, मनोज कुमार भारती जी भारत का राजदूत किस देश में नियुक्त हुए हैं? तो ये फ्रेंड्स नियुक्त हुए हैं इंडोनेशिया में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौमुदी मुंशी का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो कौमुदी मुंशी ये कौन थे? गायक थे और इन्हें गुजरात के कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, हाल ही में आईएमएफ ने चालू वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो आईएमएफ ने लगाया है माइनस का 10.3 परसेंट।
ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, हाल ही में your best day is today नामक पुस्तक किसने लिखी है? अनुपम खेर ने लिखी है ये पुस्तक your best day is today. आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये बुक्स एंड ऑथर का मैं दिसंबर महीने का वीडियो बनाऊंगा और उसमें आपको मैं ये क्वेश्चन फिर से लेके आऊँगा और जो पुराने क्वेश्चंस हैं, तो अगर आप ये टॉपिक वाइज भी वीडियोस अगर पर डे देखते रहते हैं, वीडियो दस पंद्रह मिनट का ही होता है, उसे अगर देखते रहते हैं तो करंट अफेयर का आप मेरे पे छोड़ दीजिए, करंट अफेयर में बहुत अच्छा आप स्कोर करेंगे, ठीक है, मोर देन एट्टी परसेंट स्कोर करेंगे, ठीक है। और अगर कोई क्वेश्चन बहुत ही टफ आया ना तो वो ऐसा क्वेश्चन आएगा कि जैसे पाँच या दस परसेंट जनता हल कर पाएगी, वो भी तुक्का मारने पे कर पाएगी। तो आपको बिल्कुल भी करंट अफेयर का लोड नहीं लेना है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने विश्व का पहला सिक्स जी सैटेलाइट लॉन्च किया है? तो पहला सिक्स जी सैटेलाइट लॉन्च किया है, ये लॉन्च किया है चीन ने। और फ्रेंड्स, इस वीडियो की पीडीएफ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी का चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ऐसे सब्सक्राइब कर लें और यहाँ पे ये घंटी का बटन ज़रूर दबा लें, इसी से आपको नोटिफिकेशन मिलेगा वीडियो का। नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया गया है? तो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष ग्यारह नवंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने देश में एमएसएमई के तहत रोजगार प्रदान करने के मामले में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो रोजगार प्रदान किया है एमएसएमई के तहत, ये फ्रेंड सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र ने प्रदान किया है, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में Tabasami life and skill through the lens of Ramayana नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये फ्रेंड्स लिखी है, मतलब ये किसने लॉन्च की है? तो ये वेंकैया नायडू जी ने की है, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सेचा समाधान मोबाइल ऐप लॉन्च की? सेचा समाधान मोबाइल ऐप लॉन्च की है, तो ये किसने की है? उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने, ठीक है। नेक्स्ट है, आईपीएल 2020 का सीजन किसने जीता है? तो दिल्ली को हराकर मुंबई ने जीता है, मतलब आईपीएल का 2020 खिताब। हाल ही में किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा खिलौना संग्रहालय, अब एक बात बताइए, दुनिया का सबसे बड़ा खिलौना संग्रहालय हमारे देश में बन रहा है तो कहाँ बन रहा है? ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये गुजरात में बन रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मूल के किस व्यक्ति को अमेरिका के नए चीफ ऑफ स्टाफ के रूप में नामित किया गया? अभी फ़िलहाल तो नामित किया गया है और ये काश पटेल को नामित किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। और बाकी उपराष्ट्रपति के लिए अमेरिका में उपराष्ट्रपति पद के लिए किसे नामित किया गया है? कमला हैरिस को, ठीक है, कमला हैरिस को किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। हाल ही में 2021 में इंटरनेशनल वर्ल्ड फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये फ्रेंड्स गोरखपुर में किया जाएगा, उत्तर प्रदेश गोरखपुर में, ठीक है।
हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री खलीफा बिन सलमान अल खलीफा का निधन हुआ है? ये फ्रेंड्स बहरीन के पूर्व प्रधानमंत्री थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राज्यीय प्रवासी नीति सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? तो अंतर्राज्यीय प्रवासी नीति सूचकांक में केरल शीर्ष पर रहा है। हाल ही में विद्या बालन की कौन सी फिल्म ऑस्कर नामांकन के लिए पात्र हो गई है? तो विद्या बालन की नटखट फिल्म ऑस्कर, ऑस्कर नामांकन के लिए पात्र हो गई है। नेक्स्ट है, किसने माझी विंट नामक पुस्तक का विमोचन किया है? ये फ्रेंड्स महाराष्ट्र के गवर्नर ने इस बुक को रिलीज़ किया है और ये महाराष्ट्र के former education minister Rajendra Darda के द्वारा लिखी गई है। तो आपको याद रखना है भगत सिंह कोश्यारी जो महाराष्ट्र के गवर्नर हैं, इन्होंने इसे लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसिफ बसरा जी का निधन हो गया है। कई वेब सीरीज और कई मूवी में देखा होगा। यंग एज के ही थे, अभी बावन एज बावन वर्ष के थे और इन्होंने सुसाइड अटेम्प्ट किया है। तो ये फ्रेंड्स अभिनेता थे, आपको याद रखना है आसिफ बसरा। और ये भौकाल जैसी मूवी वेब सीरीज़ में आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किसकी आत्मकथा I am no मसीहा जल्दी ही लॉन्च की जाएगी? तो ये फ्रेंड्स सोनू सूद की आत्मकथा है। ये सोनू सूद काफ़ी चर्चा में है, तो आपको याद रखना है। हाल ही में भारत का पहला चंदन संग्रहालय कहाँ खोला जाएगा? तो भारत का पहला चंदन संग्रहालय है मैसूर में खोला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मिशन रोजगार मिशन रोजगार नामक अभियान शुरू करने की घोषणा की है? तो ये कारनामा करेंगे उत्तर प्रदेश के आदित्य योगी योगी आदित्यनाथ। ठीक है, हाल ही में जेएनयू परिसर में स्वामी विवेकानंद जी की मूर्ति का अनावरण किसने किया है? तो ये किया है नरेंद्र मोदी जी ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोसिकियाना इंपॉर्टेंट पुस्तक है बोसिकियाना, जिसका हाल ही में अनावरण हुआ है, किसकी जीवनी पर आधारित है? तो ये गुलजार की जीवनी पर आधारित है। नेक्स्ट है, हाल ही में वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे कब मनाया गया है? तो वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे है ये मनाया गया है चौदह नवंबर को। ठीक है, नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के शहादत रहमान ने अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार जीता है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। शहादत रहमान जी बांग्लादेश के हैं, तो आपको ये याद रखना है बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे विश्व की सबसे कम उम्र की लेखक वर्ल्ड्स वर्ल्ड्स यंगेस्ट ऑथर के रूप में मान्यता मिली है? तो अभिजीत गुप्ता को मिली है। ये आठ वर्ष की है, आठ वर्ष की है ये, तो आपको याद रखना है।
नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, हाल ही में किसने दियों के सबसे बड़े प्रदर्शन के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड स्थापित किया है? तो अयोध्या में किया गया है। छः लाख दिए जलाए गए थे दिवाली के अवसर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण किया है और ये कहाँ किया है? तो ये फ्रेंड्स राजस्थान में किया है, गुजरात से बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, ये क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सौ इक्यानवी बर्थ एनिवर्सरी विजय बल्लभ सुरवेश्वर जी महाराज जो जैन आचार्य थे, इनके इनकी प्रतिमा का किया है अनावरण। एक सौ इक्यावनवें बर्थ एनिवर्सरी पे किया है, तो इसकी जो लंबाई है, ऊंचाई है, वो एक सौ इक्यावन इंच की है प्रतिमा की, तो आपको याद रखना है। हाल ही में कहाँ विश्व की पहली बच्चों की लाइब्रेरी लॉन्च की जा रही है? तो एक बात बताइए, भारत में की जा रही है विश्व की पहली बच्चों की लाइब्रेरी, तो क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये फ्रेंड्स कोलकाता में की जा रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यजीत घोष का निधन हुआ है। सत्यजीत घोष जी का निधन हुआ है, ये कौन है? ये फुटबॉलर है, फेमस फुटबॉलर, ठीक है, ये फुटबॉलर हैं, मतलब थे। हाल ही में how to be a writer किताब किसने लिखी है? How to be a writer किताब लिखी है रस्किन बॉन्ड ने, रस्किन बॉन्ड। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य की पहली महिला सांसद चंद्रवती देवी का निधन हुआ है? तो पहली महिला सांसद ये फ्रेंड्स हरियाणा राज्य की थी। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी है, तो आपको याद रखना है। किस कंपनी द्वारा वन मोर थिंग नामक कार्यक्रम आयोजित किया गया है? वन मोर थिंग नामक कार्यक्रम आयोजित किया गया है एप्पल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य ने फर्जी जाति प्रमाण पत्र लगा के जो सरकारी नौकरियां कर रहे हैं उनको तुरंत बर्खास्त करने का निर्देश दिया है? तो छत्तीसगढ़ सरकार ने यह किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने देश में सर्वश्रेष्ठ लिंग अनुपात का रिकॉर्ड दर्ज किया है? तो ये रिकॉर्ड दर्ज किया है अरुणाचल प्रदेश में। देखो, सर्वश्रेष्ठ लिंग अनुपात वो भी नहीं होता है जैसे गर्ल्स और बॉयज़ का रेशियो, बॉयज़ पता चला एक हज़ार है या मेल फीमेल का रेशियो, तो एक हज़ार पे अगर ये जैसे केरल में सबसे ज़्यादा है, पता चला एक हज़ार अट्ठावन है, तो ये भी अच्छा नहीं है। अच्छा तब होगा जब एक हज़ार इधर है तो एक हज़ार इधर हो या इसके करीब हो, तो सबसे बेहतर रहा है अरुणाचल प्रदेश का, ठीक है, ना कम हो ना ज़्यादा हो, बराबर हो। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य में एशिया की पहली सौर ऊर्जा सक्षम टेक्सटाइल मिल का उद्घाटन हुआ है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मतलब ये टेक्सटाइल मिल है, ये सौर ऊर्जा के द्वारा ही कम्प्लीटली इसका संचालन किया जाएगा, तो इसका उद्घाटन कहाँ पे हुआ है? इसका उद्घाटन हुआ है महाराष्ट्र में, ठीक है, एशिया की पहली है ये। हाल ही में चुनाव आयोग ने किस अभिनेता को पंजाब का स्टेट आइकन नियुक्त किया है? तो सोनू सूद को किया है, ठीक है, सोनू सूद को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने मुंह बंद रखो, मुंह बंद रखो नामक अभियान शुरू किया है? तो ये किया है एच डी एफ सी में, ठीक है।
मुंह बंद रखो मतलब मास्क लगा के आओ। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गौ कैबिनेट की स्थापना करने का निर्णय लिया है? तो ये किया है मध्य प्रदेश सरकार ने। गौ से संबंधित मतलब गाय से संबंधित जितनी भी स्कीम्स हैं ज़्यादातर में आपको मध्य प्रदेश के द्वारा ही लॉन्च की गई हैं। नेक्स्ट है, हनुमान जी की सबसे ऊंची प्रतिमा कहाँ स्थापित की जाएगी? तो ये हम्पी में की जाएगी, हम्पी में। नेक्स्ट है, हाल ही में फ्रांसिस्को सागास्ती को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? तो इन्हें पेरू, पेरू देश का राष्ट्रपति चुना गया है। हाल ही में किस राज्य की सूर सरोवर झील को रामसर साइट का दर्जा दिया गया है? तो सूर सरोवर झील को रामसर साइट का दर्जा दिया गया है और सूर सरोवर झील उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट है, हाल ही में वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान हुआ है? तो रिश्वत जोखिम सूचकांक में भारत का सतहत्तरवां स्थान है, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पोषित परिवार सुपोषित प्रदेश, पोषित परिवार सुपोषित प्रदेश अभियान की शुरुआत की है? तो ये की है मध्य प्रदेश सरकार ने। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस पक्षी को बचाने के लिए पंचवर्षीय योजना शुरू की है? तो गिद्धों को बचाने के लिए पंचवर्षीय योजना शुरू की है केंद्र सरकार ने। हाल ही में किस देश ने पेट्रोल और डीजल की कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाए जाने की घोषणा की है? तो ब्रिटेन ने की है। Most important question. Next question है, हाल ही में अजय कुमार को किस देश में भारत का, भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? ठीक है, तो ये फ्रेंड्स किया गया है बुरुंडी में, बुरुंडी में। और ये फ्रेंड्स जो हाँ अजय कुमार को बुरुंडी में किया गया है, याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने 2020 का बुकर पुरस्कार जीता है? तो बुकर पुरस्कार काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 2020 का जीता है डगलस स्टुअर्ट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना की शुरुआत की है? तो हाल ही में शुरुआत की है, तो जाहिर सी बात है इस राज्य में कांग्रेस के सरकार होने के ज़्यादा चांस हैं, तो ये है राजस्थान। इस तरीके से आप मतलब आइडिया लगा सकते हो। हाल ही में किसने हर घर नल योजना की शुरुआत की है? हर घर नल योजना की शुरुआत की है नरेंद्र मोदी जी ने। और ये स्कीम थोड़ा लेट स्टार्ट हुई है, पहले स्टार्ट होने को थी, लेकिन इसमें क्या है, हर घर तक 2024 तक हर घर तक पानी की सप्लाई भेजी जाएगी, ठीक है, तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है ये। हाल ही में आईसीसी ने नई न्यूनतम आयु की नीति के मुताबिक कितने साल से कम उम्र के खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में नहीं खेल सकेंगे? तो 15 वर्ष से अगर आप कम के हैं तो आप अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में नहीं खेल सकेंगे। इसके बाद में क्या है, किस राज्य सरकार ने महा आवास योजना, महा आवास योजना नामक ग्रामीण आवास परियोजना चालू की है? तो ये फ्रेंड्स महाराष्ट्र ने की है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट, हाल ही में बतायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020 किसे सम्मानित किया गया है? तो रमेश पोखरियाल निशंक जी को किया गया है। ठीक है, एमएचआरडी मिनिस्ट्री या मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के जो मिनिस्टर हैं, तो आपको याद रखनी है ये बात। Next question, reporting India, reporting India नामक पुस्तक किसने के लेखक कौन है? तो प्रेम प्रकाश जी हैं रिपोर्टिंग इंडिया नामक पुस्तक के लेखक। हाल ही में किस राज्य ने 2000 नए गौ आश्रय, गौ आश्रय का निर्माण करने की घोषणा की है? तो ये भी किया है मध्य प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1300 साल पुराना जो भगवान विष्णु के मंदिर पाकिस्तान के किस जिले में खोजा गया है? तो ये फ्रेंड्स पाकिस्तान के स्वात जिले में खोजा गया है, S W A T. Next question देखते हैं, हाल ही में किसने अपनी डिजिटल ऐप आनंदा लॉन्च की है? तो ये फ्रेंड्स की है एल आई सी बैंक ने लॉन्च। ठीक है, इसमें आप अपनी जो पॉलिसीज़ हैं वो ऑनलाइन बेच सकते हैं और चेयरमैन है M R Kumar L I C bank के। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का हाल ही में आयोजन हुआ है, I think इक्कीस नवंबर को हुआ है और पंद्रहवां ये सम्मेलन था और जिसका आयोजन किया है सऊदी अरब ने। ठीक है, आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ और याद रखनी है कि 2022 में जो सम्मेलन होगा ना वो हमारे भारत में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस देश ने दुनिया की पहली हाइड्रोजन संचालित डबल डेकर बस ये लॉन्च की है? तो ये स्कॉटलैंड ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में भारत का पहला मास गार्डन कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये नैनीताल में किया जाएगा, पहला मास गार्डन। नेक्स्ट है, हाल ही में महिलाओं के खिलाफ हिंसा उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो friends national day for the elimination of violation against women, तो ये 25 नवंबर को किया गया है। याद रखना है international day for the elimination of violation against women काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसलिए आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने 2020 के एपेक शिखर सम्मेलन की मेज़बानी की है? तो ये की है मलेशिया ने। एपेक शिखर सम्मेलन में 21 मतलब देश होते हैं जिसमें हमारा भारत नहीं शामिल है, लेकिन क्वेश्चन में याद रखना है मलेशिया में ये हुआ था। नेक्स्ट है, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई का निधन हुआ है? और ये असम राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच सिम्बैक्स एक्सरसाइज का आयोजन हुआ है? तो भारत और सिंगापुर के बीच में ये एक्सरसाइज होती है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने उमंग ऐप का अंतर्राष्ट्रीय वर्जन लॉन्च किया है? तो उमंग ऐप का किया है unified mobile application for new age governance, new age governance. ठीक है, तो आपको याद रखना है ये किया है रविशंकर प्रसाद जी ने।
नेक्स्ट है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी किस यूनिवर्सिटी के 100 साल पूरे होने पर स्मारक सिक्का जारी करेंगे? तो ये करेंगे लखनऊ यूनिवर्सिटी के 100 साल पूरे होने पर ये सिक्का जारी। हाल ही में डॉक्टर ऑफ साइंस की उपाधि किसे दी गई है? तो डॉक्टर ऑफ साइंस की उपाधि दी गई है के सिवान को, और के सिवान जी हैं इसरो के चेयरपर्सन। नेक्स्ट है, हाल ही में जुगलबंदी द बीजेपी बिफोर मोदी नामक पुस्तक किसने लिखी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक रहेगी ये। तो ये बुक लिखी है फ्रेंड्स विनय सीतापति ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो पहले तो है जेफ बेजोस, दूसरे फ्रेंड्स कौन बने हैं? एलोन मस्क, और ये स्पेस एक्स के मतलब सीईओ हैं और ये भी चीन के हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय सेना ने किस देश के आतंकवादियों के खिलाफ ऑपरेशन 500 शुरू किया है? तो ऑपरेशन 500 शुरू किया है पाकिस्तान के आतंकवादियों के खिलाफ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस टाइगर रिजर्व में बाघों की आबादी दोगुनी करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? तो बहुत अच्छा काम किया, बाघों की संख्या बहुत कम हो रही थी, बाघों की संख्या दोगुनी हुई है पीलीभीत टाइगर रिजर्व में। ठीक है, एंड ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आपको बताना है, नहीं आता है तो गूगल करके बताना है, लेकिन इसका आंसर आपको ज़रूर बताना है कमेंट सेक्शन में कि the battle of the battle of belonging नामक पुस्तक किसने लिखी है। इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दें। बाकी की टेलीग्राम चैनल डाउनलोड कर लें जिस पे पीडीएफ मिल जाएगी, हमारी एप्लीकेशन पे पीडीएफ आपको मिल जाएगी। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी अपना कम समय में अच्छे से करंट अफेयर तैयार कर सकें, जीके का पोर्शन तैयार कर सकें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।